असलाम लेकुम, मैं हूँ कॉंसा फैस, बी आर्जी आर्टिस्टिक किरियेशन्स की कॉडिनेटर आज मैं इस आउडियो में अपनी ग्रूप मेंबर्स को और आप सब को ये आइडिया देना जाती हूँ कि हम आर्टिस्ट कैसे बने, आर्ट फॉर दे बिगनर्स, बहुत सारे लोग मुझे ये कहते हैं कि हमने कभी आर्ट का कोई काम नहीं किया है, कभी पेंसिल से कुछ ट्रॉइ नहीं किया है, कभी पेंट और प्रश का इस्तमाल नहीं किया है, कभी आर्ट के बारे में सोचा भी नहीं है, मैं उनके लिए कुछ टिप्स दूँगी किसी यांग बंदे ने या किसी हमखवातीन में से किसी ने आर्ट की तरफ उसको शौक पैदा हुआ है He or she want to draw तो वो क्या करें सबसे पहले मेरा आप से आपको मैं आपको बताओं कि आर्ट कभी शुरू नहीं किया था सकता कि आप करें कि मैं शुरू कर रही हूँ मैं स्टार्ट करें हूँ लेकिन आप उसको अपने माइंड के साथ आप अपने अंदर शौक पैदा करें सबसे पहले जबदस्ती आप नहीं कर सकती हैं, उसका शौक पैदा करें, अपने अंदर खारिश पैदा करें, I want to do that, मैं यह करना जाती हूँ, और स्टार्टिंग में, सिंपलस्ट चीजें, हम जब फाइन आर्ट्स की क्लास में गए, फस्ट यहर में, तो we were given, हम लोग एक टेस्ट के बाद वहां पहुंचे थे, हम से एक टेस्ट लिया गया था, हम सब में ड्राइंग स्किल्स मौजूद थी, लेकिन स्टार्ट हमें कहां से करवाया गया, एक गलास से, half filled with water, आदा पानी था, आदा गलास खाली था, उसमें हमें, उसको हमें ड् जानते हैं, और कौन से लोग ड्राइंग नहीं जानते हैं, हमें से बहुत सारे लोग ऐसे भी थे, जो लोग ये impact ही नहीं दे सके, कि उसमें पानी मौजूद है, तीक है, अब जरूरी क्या है, जरूरी है सबसे पहले आपका शौक होना, कि आपको शौक हो कि आप सीखना ज दो यह रही है, बच्चों के लिए भी यह है, आप two HP और three HP pencils ने हैं, ठीक है, शौकनर लें, एक अच्छा शारजा शौकनर लें, लें तो हपी, three HP pencils, इन pencils की खासियत क्या है, इन पैंसिल के खासियत यह है कि यह स्मूध है इनके अंदर लेड की मिधार कुछ जादा है कुछ डाक लाइन्स देती हैं और पेपर के उपर स्मूध ली रान करती है Always use drawing paper कभी आम कोपी के पिपर के ऊपर शुरू कोशिश ना करेंगा हूं कि वह पैंसिल में को ज्यादा जल्दी कर देते हैं 样 के अश्किके को गोल कर देता है जाने इसको आण पर सिक्टर है को आ staनीं परका पार बार बार शॉप करना बड़ता है ट्राइंग पेपर में एसमें ऑし से परण है वो जल्दी जल्दी जड़ता नहीं है अपने पास मैंने आगर आप गोर करें मैंने एरेजर का नाम नहीं लिया है डोंट कीप एरेजर निर यू अपने पास एरेजर ना रखें टिप यही है अपने माइंड को फ्लो करने दें जलने दें जब हम एरेजर का इस्तमाल जी रोगर देते हैं इट्स मीन हम कुरेक्शन की तरफ लग गए परफेक्शन की तरफ लग गए let the things go एक लाइन ठीक नहीं लगी उसके पैरलल दूसरी लाइन लगा ले तीसरी लाइन लगा ले चौतरी लाइन लगा ले बनने दे, बनने दे आप कोई मास्टर पीस क्रियेट नहीं कर रही है आप किसी टेस्ट में नहीं बैठी है आप उसको बनाए लाइनों को लगने दे, ऊइडेजर यूज नहीं करेंगे, बच्चों को ऊइडेजर नहीं देगे ताकि कि बच्चे अपने माइड से create करें, नाकि वो उसकी correction में लग जाएंगे हम क्या करते हैं, हम बच्चों को pencil और copy देते हैं ड्राइंग करने के लिए और हम इसमें लग जाते हैं बेटे यहां से ठीक नहीं है बेटे यहां से ठीक करें यहां से मिटाएं ठीक करें यहां से मिटाएं ठीक करें आप ऐसा करती भी नहीं है तो इस आदत को छूड़ दें बच्चों को सामने कोई एक चीज रखें अपने स हमने एक गलास रखे अपना फिवरेट कप रखे अहजार जा एक सीरीज बना है पहले एक कप रखे पिर उसके नीचे से सौसर रखे उसे नेक्स ट्राइज में उसमें जाया डाले उसके नेक्स ट्राइंग में उसके साथ एक टी-पॉर्ट रख ले, फिर एक और कप रख ले, इस तरह से शुगर पॉर्ट रख ले, मिल्क पॉर्ट रख ले एंपटी पर रख सकते हैं, all these are should be empathy, खाली होनी जाई हैं सब चीज़े और टाइम ले चल्दी मत करें कोई जल्दी रही है अपनी चीजों को स्टिल लाइफ को औरेंज करके रखें दिन में एक दफ़ा टाइम मिले दोदफ़ा टाइम मिले डेली ना मिले आप उस स्टिल लाइफ को कमप्लीट करे और इरेजर का इस्तेमाल कोशिश करें के आप नहीं करेंगी अंटेट के अनलेस आपकी स्टेल लाइफ कंप्लीट हो गई आपने कंप्लीट कर ली तो एक्सेसिव लाइंस को आप उसमें से मिटाते हैं यह तरीका है अपने आप ड्राइंग सिखाने का आप ड्राइंग सीख सकती है बड़े बड़े प्रफेशनल इंस्टिचूट इंस्टिचूट में ड्राइंग सिखाने के लिए यही तरीका इक्तियार किया जाता है कोई आप यह ऐसे ही है जैसे आप स्किल ड्वैलप करते हैं अपने अंदर बोलने की स्किल कप्रे सीना सिखते हैं खाना पकाना सिखते हैं आप बेकिंग करना सिखते हैं कुछ पी करना सिखते हैं इसे तरह से अपनी ट्रेनिंग है ट्रेनिंग के लिए आपको टाइंग, खाहिश, हर चीज़ का होना जरूरी है कॉलिज और यूनिवस्टी में भी चार-चार साल पढ़ाया जाता है तब हम इस काबिल होते हैं कि हम कुछ क्रियेट कर सकते हैं Drawing as a particular subject पढ़ाया जाता है और Drawing के उपर सबसे जादा मेनत की जाती है इसी तरह से आप लोग स्टार्टर्स के लिए मैं यही कहूंगी Pencils लें, Shopners लें और अपने अंदर खायश भी पैदा करें मैं करना चाहती हूँ आप बैठें अपने साथ अपने बच्चों को बिठाएं Group में करें काम बिल्कुल यह फील नग करें बच्चों से कहें कि मैं भी सीख रही हूँ आप भी सीख रहे हैं हम सब यह बनाएंगे बच्चों की कोई इंटरस्ट की चीज़ रख ले Perfection की तरफ मत जाएं Creation की तरफ जाएं बनाएं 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 जब आप बनाएंगी न तो आपका हाथ आहस्ता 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 Perfect काप पर आ जाएगा Drying करना सीख जाएंगी तो उससे next step होगा Shading का Shading का क्या मकसद है Shading उसको एक volume देने के लिए होता है उसकी inner और outer side शो करने के लिए होता है कि अंदर क्या अंदर की side कौन सी है बाहर की side कौन सी है लेकिन मैं आपको बताओ जितनी अच्छी drying होगी उतनी जिंदगी Shading से उसमें आएगी आप उसको ऐसे कर सकती है कि you can take out the cup out of the picture take the cup out of the picture ठीक है मेरा खाला कि अब आपको ये clear होगा कि आप drawing कैसे शुरू करें उसके लिए mindset होना चाहिए उसके लिए आपकी ख़हिश होनी चाहिए उसके लिए आपके पास एक sketch pad होना चाहिए और एक 2HP और 3HP pencils with a shopner no eraser please और इसके बाद आप अपनी एक still life बना लें, simple रखें tea cup और saucer is the best choice or water with a half glass with a half felt water एक glass जिसमें आदा पानी बरावा हो या cup और saucer best still life हैं starters के लिए इसमें angles, इसमें shapes इसमें तरह तरह की lines आती है इससे शुरू करें बनाएं बना के एक दफा ठीक नी बनेगी दो दफा बनेगी किसी page को फाड़िये मत ठीक नी बनी मैं इसे फाड़ के पेड़ दू keep them safe मेरे पास आज भी sketch books के pages महजूद हैं कई sketch books के जो sketch books मैंने अपनी educational life के start में इस्तमाल की या मैं अपने बच्चमें में करती रही अपने बच्चों के मैंने वो pages संभाल के रखे हुए है क्योंकि जो learning process है यह आपको जब आप उसको देखते है न तो आपकी अपनी current situation के ओपर आपको gratitude फील होता है आप अपनी accomplishment फील करते हैं ठीक है आप इसको इधर से start करें अपनी drawing pencils और अपनी shopners अपने पास रखें sketch pad को रखें आप यह drawing आपको relax भी करती है ठीक है यह relaxation के लिए भी होती है आप अपने आपको कर सकते हैं किसी भी tension के दुरान आप drawing start करें यकीन करें कि आपका mind एक relaxed state के उपर आ जाता है उमीद है आप के पास यह point clear हुआ होगा कि हम drawing कैसे शुरू करें कुछ जादा नहीं चाहिए है कुछ भी ऐसी कोई महगी चीज़े नहीं चाहिए है सिर्फ दो तीन चीज़े चाहिए है shopner, pencil और sketchbook और saucers अपने घर से ले cup saucer आपके घर में है glass आपके घर में है पानी भी आपके घर में है इसलिए आप स्टेल लाइफ को वहाँ पढ़ा रहने दें आपके अरेंज करें glass एम रखें उसको रखें पास ही वहाँ रखें दो तीन दिन में आप उसे complete करने में उसको perfect बनाने में कामयाब हो जाएंगी एक ही चीज़ को भार भार बनाएंगी यूविल बी एबल टू learn how to draw thank you मुझे सुनने का बहुत शुक्रिया PRC के साथ जुड़े रहे यकीन कीजिए यकीन आप बहुत कुछ सीखने के काबल हो जाएंगे